Hello my dear students, welcome back. कैसे हो आप सब? तो चलिए आज एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है किस चैप्टर से, तो triangles with one side three units of circle this this this, मतलब सर्कल का क्वेश्चन है। और देखना इसमें मल्टी कॉन्सेप्ट है। एक क्वेश्चन में अगर एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट लगता है, एक से ज़्यादा चैप्टर का कॉन्सेप्ट लगता है, तो ये तो आपको रिवीजन तो कराता ही है और आपको ये सोचने पे भी मजबूर करता है कि हमें इस टाइप का प्रॉब्लम और प्रोसीड, अ, मतलब सॉल्व करना चाहिए, ढूंढना चाहिए और सॉल्व करना चाहिए, ताकि JEE advance में हेल्प हो सके। JEE advance में ऐसे ही क्वेश्चन तो पूछता है, लेंदी नहीं होता, कॉन्सेप्चुअल होता है। ओके, तो in a triangle with one side three units, circle of radius one inscribed touching all side, then the minimum area of triangle equals. Okay, तो सबसे पहले इसका फिगर बना लेते हैं। तो आपके पास एक ट्रायंगल है, सर्कल ऑफ दिस इंस्क्राइब्ड, और सर्कल उसके अंदर है। ओके, तो एक काम करते हैं, पहले एक चलो सर्कल ही बना लेते हैं। ये हमने सर्कल बना लिया, ठीक है। एंड, uh, ऐसा भी ट्रायंगल ले लेता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा इसको ऐसा लेता हूँ, ए ओके ओके, चलो बन गया, ठीक है। अब इसका नाम दे देता हूँ, इसका ए और इसका बी और इसका सी, ठीक है। ओके, अब इन जो, जो ट्रायंगल है ना, इसका एक साइड, वन साइड कितना दे रखा है, थ्री यूनिट्स दे रखा है। तो अब हम इसके साइड को कुछ मान लें, तो यहाँ पे आपको एक कॉन्सेप्ट और भी जानना है जो हम क्लास टेंथ में पढ़ते हैं, कि कुछ ऐसा वाला, ये देखिए ये हो गया और यहाँ पे ये जाता है, ये एक एक्सटर्नल पॉइंट है जिसको हमने P मान लिया, और ये अगर A मान लेते हैं, यहाँ पे B मान लेते हैं, तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या होता है कि P A equal to P B, यानी कि एक्सटर्नल पॉइंट से जो, चूँकि एक पॉइंट से मैक्सिमम दो ही टेंजेंट ड्रॉ होता है और दोनों टेंजेंट का जो लेंथ होता है वो आपस में क्या होता है, इक्वल होता है, ठीक है। तो एक कॉन्सेप्ट का अप्लाई यहाँ पे शायद हो जाए, इसलिए मैंने आपको बता दिया। अभी देखते हैं, क्योंकि मैंने साइड अभी लिया नहीं है, लेना स्टार्ट कर रहा हूँ, तो साइड लेने से पहले मुझे ये बताना जरूरी था। ओके, तो देखिए एक आपके पास ये है, आपके पास एक ये है और आपके पास ये है, ठीक है। और यहाँ पे कहीं ये सेंटर हो तो चलो इसको भी हम लोग फटाफट इसको ज्वाइन कर लेते हैं, देखते हैं आगे क्या बनने वाला है। ओके, तो अब हम क्या लेते हैं, तो अच्छा एक काम करता हूँ, तो देखो अब ए से यहाँ का लेंथ होगा और ये वाला लेंथ दोनों क्या होगा, इसको ले लेता हूँ एक्स और इसको भी क्या ले लेता हूँ मैं एक्स, राइट। अब यहाँ ये वाला और ये वाला दोनों क्या होगा, इक्वल होगा, यानी कि इसको वाई तो इसको भी वाई, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आपने टेंथ में किया था ना, बहुत याद आ रहा है, ठीक है। एंड, ए बी सी, इसको मैं डी और इसको मैं ले लेता हूँ ई और इसको ले लेता हूँ एफ, नाम भी दे दिया, जहाँ पे सर्कल और, uh, uh, जो साइड ऑफ ट्रायंगल है टच कर रहा है, ठीक है ना। तो ए ले लिया। अच्छा, अब इसमें से एक तो कंफर्म है कि एक साइड का लेंथ गिवन है, तो किसको ले लो, चलो हमने मान लिया बी सी इक्वल टू कितना गिवन है, थ्री, ठीक है ना। ये मेरे पास क्या है, गिवन है B C equal to three, और बी सी इक्वल टू कितना है, तो Y plus Z, Y plus Z equal to three, ये मेरे पास गिवन हो गया, ठीक है ना। और इसको मान लेते हैं वन, राइट, ठीक है। एंड अब अब है और उसका कुछ और दे रखा है क्वेश्चन में, सर्कल ऑफ रेडियस वन। अच्छा ये वन है, ये भी वन है, वन है, मतलब सर्कल का जो रेडियस है ना वन है, और इस, अ, जो रेडियस का नाम क्या हो गया, इन रेडियस, क्योंकि सर्कल इंस्क्राइब्ड है, ओके ना। तो इन रेडियस, अब इन रेडियस का फॉर्मूला तो आर इक्वल टू क्या होता है, डेल्टा डिवाइडेड बाय एस। और ये क्या होता है, इस क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है एरिया ऑफ ट्रायंगल, यही तो रिप्रेजेंट करता है, ओके ठीक है। तो अब आर कितना है, वन है, तो one is equal to this divided by S, और दिस इक्वल टू कितना हो गया एस। और यहाँ पे अब एस क्या है, एस भी लिखना है, एस क्या है, semi perimeter, semi perimeter of triangle, ठीक है ना, ओके। तो दिस इक्वल टू दिस आ गया, delta equal to S, delta है एरिया ऑफ ट्रायंगल, ओके। और हमें इसी, अ, ट्रायंगल का मिनिमम एरिया बताना है, ओके। तो यहाँ तक तो हम पहुँच चुके हैं, जो बेसिक डेफिनेशन था उसको यहाँ तक लिख चुके हैं, ठीक है। एक रिजल्ट ये है, एक मेरे पास ये आ चुका है, तो पहले इसका यूज करके आगे देखते हैं, ठीक है। तो अब बताइए एरिया कैसे निकाला जाए, तो एरिया herons formula अप्लाई कर दें, तो अब यहाँ पे अप्लाई कर दें herons formula. Herons formula क्या होता है, तो this equal to under root S, S minus A, S minus B. General formula बता रहा हूँ आपको, ठीक है ना, जनरल फार्मूला बता रहा हूँ। यहाँ पे ए बी सी क्या है, साइड ऑफ ए ट्रायंगल है, और एस क्या है, सेमी पेरीमीटर। तो यहाँ पे जो एस का वैल्यू है, एस का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो सम ऑफ दिस, यानी कि x plus this plus this, यानी कि कितना हो जाएगा ना, हो जाएगा मेरे पास two x plus two y plus two z divided by this, which is equal to हो जाएगा मेरे पास x plus y plus z, ठीक है, ओके। एंड, uh, हमारे पास जो अब जैसे मान लो कि herons formula, ये फार्मूला मैंने लिखा है यहाँ पे, ये herons formula है, ठीक है ना, ये herons formula है किस ट्रायंगल के लिए, तो एक ट्रायंगल लेते हैं, यहाँ पे लेते हैं, यहाँ पे बी लेते हैं, यहाँ पे सी, ई होता है ए और यहाँ पे सी, तो यहाँ पे और एस इक्वल टू कितना होता है, A plus B plus C divided by two, right, ठीक ना। तो ये हो गया हमारे पास herons formula. अब यहाँ पे हमारे पास जो एस तो निकल गया, अब, अ, जो साइड है वो तो हमें पता है, तो अब फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं। तो this equal to under root यहाँ पे हो जाएगा x plus y plus z this, ठीक है, एंड ब्रैकेट हो जाएगा मेरे पास x plus y plus z minus A. अब कोई भी साइड ले लो आप, कोई भी ले लो तो ठीक है ना। जैसे मैंने ये, ये वाला साइड कितना है, वाई प्लस जेड, तो माइनस यहाँ पे डाल देता हूँ, minus y and then minus z, ठीक है। एंड, uh, यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास x plus y plus z, uh, sorry x plus y plus z, minus करना भूल गया, x plus y plus z minus दूसरा साइड कितना है, दूसरा, दूसरा साइड है, चलो एक्स प्लस जेड ले लेता हूँ, माइनस एक्स माइनस जेड, ठीक है, ये हो गया। And, uh, x plus y plus z minus, अब मेरे ख्याल से एक्स और वाई होगा, आई थिंक यही होगा, बच गया एक्स और वाई लास्ट वाला, तो माइनस एक्स माइनस वाई, ये हो गया आपके पास, एक पूरा रूट में है, ठीक है। तो दिस इक्वल टू कितना हो जाएगा मेरे पास, x plus y plus z, यहाँ पे रूट डाल लेता हूँ दिस, और यहाँ पे वाई जेड वाई जेड, यहाँ पे एक्स गया, यहाँ पे जेड गया, यहाँ पे एक्स वाई ही उड़ गया, तो यहाँ बच गया मेरे पास एक्स, यहाँ बच गया वाई, यहाँ पे ये मेरा क्या आ गया, area of triangle this equal to, right. And, uh, सो हमारे पास गिवन था दिस इक्वल टू कितना गिवन था, एस था, पीछे हमने निकाला है, this equal to S given था, ठीक है। सो अब हम लिख सकते हैं x plus y plus z equal to, यहाँ पे लिखेंगे x plus y plus z this और यहाँ पे इन टू में एक्स वाई जेड, राइट, ठीक ना, ओके। तो चलिए इसको थोड़ा सा आगे लिखता हूँ। अच्छा ये काम करता हूँ, अच्छा इसको मैं लिखता हूँ ऐसे x plus y plus z equal to, इसको मैं ना ऐसे लिख लेता हूँ दिस, ठीक है, और इंटू एक्स वाई जेड, और इसको ऐसे, दोनों को लिख सकता हूँ क्या अलग अलग। तो यहाँ से ए पार्ट उठ के क्या बच जाएगा यहाँ पे root x plus y plus z, ठीक है, यानी कि root x plus y plus z equal to कितना हो जाएगा मेरे पास एक्स वाई जेड और यहाँ पे दिस, ओके। आप देखना अब मेरे पास कुछ y प्लस जेड गिवन था क्या, y प्लस जेड कितना है थ्री है, तो वैल्यू पुट कर देता हूँ यहाँ पे y प्लस जेड थ्री, यानी कि x plus three this which is equal to कितना हो गया मेरे पास एक्स वाई जेड, यानी कि यहाँ पे गिवन है एक्स वाई जेड, ठीक है। तो x plus three equal to कितना हो जाएगा मेरे पास x y z, squaring both side, ठीक है। अब ये प्रॉब्लम है एरिया ऑफ ट्रायंगल जो मेरे पास आया था, एरिया ऑफ ट्रायंगल तो मेरे पास यह है, इसको मैं यहाँ पे मार्क कर लेता हूँ, रुको यहाँ पे इसको मैं, इसको भी ध्यान में रखना है, जो जो आ रहा है ना उसको ध्यान में रखना है। इसको हम लोग मान लेते हैं सेकेंड, यहाँ पे कर लेता हूँ, और इसको मान लेता हूँ मैं थर्ड, ओके। तो अब यहाँ पे है एक चीज़ माइंड में रखना है आपको, y प्लस जेड का वैल्यू गिवन है और एरिया ऑफ ट्रायंगल ये है, तो यहाँ पे x को अगर हटा दिया जाए, अब x को हटाने के लिए हमने कौन सा लिया था, ये लिया था ना हमने सेकंड वाला, सेकंड वाला कहने का मतलब है ए वाला यूज करके ही आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब ये कंडीशन को आगे करते करते हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। तो यहाँ से अगर मैं x का वैल्यू निकाल दूँ, यानी कि three equal to x y z and then minus x which is equal to x common लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा y z minus one, so x is equal to कितना हो जाएगा three upon y z minus one, मतलब x का वैल्यू इन टर्म्स में मैंने क्या निकाल लिया वाई जेड। इसको भी आपको नोट कर लेना है, क्यों निकाला गया। तो अब चलिए फ्रॉम थर्ड, यानी कि थर्ड वाला हमारा एरिया था, यानी कि दिस, यानी कि दिस इक्वल टू क्या गिवन था x plus y plus z. हालांकि यहाँ पे मैं वैल्यू, वैल्यू डालूंगा किसका, y प्लस जेड का। यहाँ पे लिखा हुआ है x plus y plus z this, और यहाँ पे ऐसे, और यहाँ पे लिखा हुआ था एक्स वाई जेड, ओके। यानी कि मेरे पास y प्लस जेड का वैल्यू गिवन है कितना थ्री, तो यहाँ पे डाल लेता हूँ x प्लस थ्री दिस, और यहाँ पे देखो x का वैल्यू मेरे पास क्या है, तो three upon y plus z minus y z, sorry y z. हालांकि दोनों जगह मुझे, अच्छा ये काम करता हूँ रुको, एक ही साथ दोनों पुट करूंगा ना, अलग अलग नहीं कर रहा हूँ मैं, एक्स वाई जेड ही लिख देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे दिस, अगला स्टेप में एक्स, एक्स की जगह ए पुट कर देता हूँ, ठीक है। यानी कि थ्री अपॉन कितना लिखा हुआ है y z minus one plus three, ये हो गया ब्रैकेट दिस, और यहाँ पे लिखेंगे three upon y z minus one और इंटू कितना है मेरे पास वाई जेड, और ये पूरा मेरे पास रूट में है, राइट, ओके, दिस दिस, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा फ्रेश अब यहीं पे कर लेता हूँ, ठीक है ना।
तो दिस इक्वल टू कितना आ जाएगा, अगर मैं यहाँ से थ्री अगर मैं रूट डाल लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ से अगर मैं थ्री कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा one upon y z minus one and then plus one, and, uh, ये लिखा हुआ है मेरे पास three upon y z minus one और इंटू यहाँ पे लिखा हुआ है वाई जेड। ओके, तो विच इज इक्वल टू, ये जब एलसीएम लेकर सॉल्व करूँगा तो क्या आ जाएगा मेरे पास, वाई जेड बचेगा, वाई जेड वाई जेड दो बार आ गया, यानी कि three upon y z minus one into three upon y z minus one और इंटू यहाँ ऊपर क्या बच रहा था वाई जेड और इंटू यहाँ पे वाई जेड और यहाँ पे रूट लिखा हुआ है, तो अच्छा तो रूट हट गया, यानी कि ये बच गया मेरे पास three upon y z minus one और इंटू यहाँ पे बच गया वाई जेड, ठीक है, ये हमारे पास ये आ रहा है, राइट, ठीक है। सो दिस इक्वल टू, अब एक काम और करता हूँ यहाँ पे थोड़ा सा, अगर मैं यहाँ पे ये वाई जेड ऊपर में दिख रहा है ना, तो वाई जेड माइनस वन कर लीजिए, प्लस वन कर लीजिए, ये सब स्टेप है ना, आप अगर क्लिक करने लगा ना क्वेश्चन एग्जाम में मज़ा आ जाएगा। तो अब इसको एक साथ कर लेता हूँ, तो three into this upon this या थ्री हो जाएगा एंड देन प्लस कितना हो जाएगा थ्री अपॉन में वाई जेड माइनस वन। अब बेटर लग रहा है, ये एरिया आ गया। अब इसी का मुझे क्या निकालना है, मैक्सिमा। देखो कितना पापड़ बेलना पड़ रहा है। पहले एरिया जो आया वो एरिया में एक्स वाई जेड भी था, लेकिन वाई प्लस जेड का वैल्यू गिवन था तो वो पुट कर दिया। एक्स का वैल्यू मैंने निकाला in terms of Y Z, क्योंकि वाई प्लस जेड का वैल्यू गिवन था। अब उसको निकालने के लिए मैंने ये वाला R equal to delta upon S, तो डेल्टा इक्वल टू एस, इसका कंडीशन लेके मैंने एक्स का वैल्यू निकाला in terms of Y Z, और वो वैल्यू मैंने फिर पुट किया एरिया वाले में। अब उसको सिंप्लीफाई करते करते अभी तक यहाँ पहुँचे हैं, लेकिन अभी भी मैं, मैं मिनिमम नहीं निकला है, तो अब निकल जाएगा, क्योंकि आपके पास क्या गिवन है, आपके पास गिवन है y plus z equal to three and आपके पास, uh, दिस इक्वल टू कितना गिवन है, three plus three upon y z minus one, ठीक है, हम्म, दिस गिवन है। तो अब आप जैसे मर्जी है, यहाँ पे z equal to three minus y put करके यहाँ करके डिफ्रेंसिएशन, या फिर चूंकि वाई जेड और एक्स तीनों क्या है, एक, अ, ट्रायंगल का साइड है, मतलब यहाँ पे एक्स वाई जेड क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है ना, एक्स वाई जेड ये तीनों क्या है, ये एक पॉजिटिव है क्योंकि ये साइड है ट्रायंगल का, तो हम AM GM में अप्लाई कर सकते हैं। तो y plus z divided by two greater than equal to कितना हो जाएगा, दिस, ठीक है ना, क्या अप्लाई कर दिया, A M greater than equal to G M, okay. तो वाई प्लस जेड कितना था, three, three upon two this, यहाँ पे हो जाएगा दिस, ठीक है। तो अगर मैं लिखना चाहूँ y z, y z this less than equal to हो जाएगा मेरे पास थ्री अपॉन टू, यानी कि y z less than equal to हो जाएगा नाइन अपॉन में कितना हो जाएगा, हम्म, नाइन अपॉन फोर, ठीक है। एंड अब देखो ये कितना लिखा हुआ है, वाई जेड माइनस वन, यानी कि y z minus one this nine upon four minus one, तो विच, uh, Which is equal to कितना आ गया मेरे पास, ये फाइव अपॉन फोर, ठीक है ना। सो अब लिखेंगे y z minus one less than equal to five upon four, और अब यहाँ पे रेसिप्रोकल में है, तो अगर रेसिप्रोकल करते हैं तो one upon y z minus one greater than equal to four upon में कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। इनइक्वलिटीज का साइन चेंज कर जाता है, राइट। अब यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाइड है, so three upon y z minus one greater than equal to कितना हो जाएगा, ट्वेल्व अपॉन फाइव, और इसके साथ प्लस थ्री ऐड है, तो यहाँ पे अगर थ्री ऐड कर लेता हूँ, यहाँ पे भी थ्री ऐड कर लेता हूँ, तो ये कितना हो जाएगा, इक्वल टू कितना हो जाएगा, पंद्रह, यानी कि twenty seven upon five, right. और ये है आपके पास, यहाँ पे अगर लिखना चाहूँ तो दिस, ठीक है ना, this greater than equal to twenty seven upon five, यानी कि डेल मैक्स, यानी कि एरिया ऑफ ट्रायंगल का जो मैक्सिमम वैल्यू होगा वो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन अपॉन फाइव। ये हमारा आंसर आ गया, कहाँ गया, ट्वेंटी सेवन अपॉन फाइव, यानी कि ए। तो देखो हम बेसिक डिफ्रेंसिएशन का यूज करके भी आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ आने के बाद यहाँ पे z equal to three minus y लेंगे, z की जगह पुट करेंगे, differentiate with respect to y करेंगे, फिर इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, फिर हम लोग प्रोसीड करेंगे। तो देखो एक क्वेश्चन में सर्कल का क्वेश्चन था जिसमें आपको क्या एक चैप्टर था, solution Of triangle था ना, जो properties of triangle, solution of, हाँ properties of triangle I think था ना, जिसमें वो सब चीज़ था, कोसाइन रूल, साइन रूल, वो वाला आ गया, तो उसका कॉन्सेप्ट लगा r equal to this triangle by S वाला कॉन्सेप्ट उसी का था, ठीक है। उसके बाद herons formula, और उसके बाद फिर AM GM, या फिर आपका मर्जी है AM GM के बगैर भी इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है इस स्टेप तक आने के बाद। तो अच्छा लगा क्वेश्चन, और इस टाइप का प्रॉब्लम और भी सॉल्व कीजिए जी, एक क्वेश्चन ऐसे सॉल्व कीजिए जिसमें मल्टी कॉन्सेप्ट हो, ठीक है। तो ये आपको बहुत रिवीजन भी करा देता है और आपको आइडिया भी देता है, और JEE advance के लिए स्पेशली इसी टाइप के प्रॉब्लम आपको सॉल्व करना चाहिए। Thank you.